एक्सरसाइज के साथ साथ ना अच्छा खाना भी चाहिए जिसके साथ इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है। ये बात पहले तो मेरे ख्याल से लोगों को ज़्यादा नहीं पता थी, लेकिन जब से कोरोना आया है ना लाइफ में, उसने सबको fruits, vegetables, exercise, health conscious सबको सिखा दिया है। तो चलिए बात करते हैं जूसर की,
जिसको सर्च करने के बाद आप यहाँ पे मेरी वीडियो पे आए हो।
तो यहाँ पे मैं आपको एक दिखाने वाली हूँ ज़बरदस्त प्रोडक्ट जिसका नाम है, जिसके ब्रांड का नाम है Sujata. मुझे पता नहीं आपने सुना होगा नहीं सुना होगा। तो Sujata में क्या-क्या स्पेशल है, कौन सी चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती हैं, क्या इसको लेने के बेनिफिट्स हैं, मैं सब इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। और अच्छे से आप वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको पता चल जाए Sujata Juicer को लेने के आपके फ़ायदे क्या हैं। Juicer, mixer, grinder, blender सब फंक्शन इसमें आने वाले हैं। अभी ये काम कैसे करता है, क्या इसमें स्पेशल है, मैं आपको बता देती हूँ। तो ये रहा Sujata पावरमैटिक प्लस। इसकी मोटर जो है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, 900 वॉट्स की है। जो यहाँ पे आपको प्राइस दिख रहा है ना, इसमें मत जाइए क्योंकि मैंने ये लिया है मार्केट से आप किसी holesale market में जाएंगे ना, आपको बहुत कम प्राइस में मिल जाएगा।
सिर्फ 5000 में।
आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं ना, इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट, उसकी मोटर स्ट्रांग होनी चाहिए। तो ये वाले जूसर की जो मोटर है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, 900 वॉट्स की है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, एक फ्लिप दिया गया है, उसके ऊपर उन्होंने मेंशन किया है कि Sujata के और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो हम किचन में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये एक दी गई है गाइड बुक, जिसके अंदर आपको कुछ रेसिपीज और इंस्ट्रक्शंस मिल जाएगी। अच्छा, सबसे पहले यहाँ पे मैं ओपन करती हूँ पॉलीथिन। इसमें आपको एक फ्रूट पुशर मिलेगा, ब्रश मिलेगा और ये रहा इसका सबसे अच्छा पार्ट। यहाँ पे ना इस कंपनी ने दिया है ड्राइविंग गियर एक्स्ट्रा। ये ड्राइविंग गियर है जिसके ऊपर हम जार फिक्स करते हैं ना, ये एक एक्स्ट्रा दिया है। कभी कभार क्या होता है, ख़राब हो जाता है, घिस के ख़राब हो जाता है, तो एक्स्ट्रा मिलता नहीं है, मार्केट में अवेलेबल नहीं रहता है, जिसकी वजह से कई बार क्या होता है कि जूसर ही नया लेना पड़ता है। साथ में 3 स्क्रू, कभी कभार क्या होता है कि स्क्रू निकल गया कहीं से और हमें पता नहीं चलता है, तो ये स्क्रू भी मिले हैं अगर आप Sujata लेते हैं। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, बहुत ही अच्छे से पैकिंग की गई है। आप कोई भी Sujata का प्रोडक्ट ले रहे हैं ना, इसकी पैकिंग बहुत अच्छी होती है और पैकिंग से ज़्यादा अच्छा होता है इसका प्रोडक्ट, इसका मटीरियल। तो ये रहा इसका, 2 जार दिए गए हैं। ये बड़ा जार है जिसमें आ, हम क्या कर सकते हैं, स्मूदीज़ बनानी है, किसी तरह की लस्सी बनानी है, या फिर विप क्रीम लेके उसको विप करना है, कोई कोल्ड कॉफ़ी बनानी है, कुछ भी करना है ना, कोई भी किचन का काम करना है हम इसमें कर सकते हैं। कोई भी मैनुअल या फिर इलेक्ट्रिक विस्कर हो गए किसी तरह के, वो ज़रूरत नहीं रहती है हमें यूज़ करने की, इसी में सारा काम चल जाएगा। आप तो यहाँ पे दूसरा जार ओपन करते हैं। ये वाला जो जार है ग्राइंडर जार है, स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है।
पकड़ के पता चल रहा है मुझे कि इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। इसमें किसी भी तरह के सीड्स, राइस, दाल कुछ भी आप ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये है इसका मेन पार्ट, यानी कि जूसर, उसकी मोटर जो मिक्सर, ब्लेंडर, ग्राइंडर, जूसर सबका काम करेगी। इसको असेंबल और डिसेंबल करना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है। आप झट में इसको एज ए जूसर, मिक्सर और ग्राइंडर यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ फिल्टर सीव, ये तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है, स्टेनलेस स्टील की है। इसका जो नीचे वाला पोर्शन है ना वो भी स्टील का ही बना हुआ है। मोस्टली क्या होता है, जितने भी मार्केट में जूसर है, सीव के बेस वाला पार्ट है ना वो प्लास्टिक का होता है, तो इसमें दिया गया है स्टेनलेस स्टील का जो बहुत लॉन्ग टाइम चलने वाला है। तो ये सारे पार्ट्स इसमें मिले हैं। इसका ये देखिए बेस्ट पार्ट में आपको दिखा,
जहाँ से जूस निकल के बाहर आएगा वो भी बहुत अच्छा बना हुआ है, जूस इधर उधर स्पिल नहीं हो। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा विप बटन दिया गया है, जिसको दूसरे जूसर्स में क्या होता है कि पॉज का नाम दिया गया रहता है, तो इसमें आप विप कर सकते हैं। लाइक कुछ सेकंड के लिए अगर चलाना है तो इसको प्रेस कीजिए, काम करेगा। मेरी तरह जैसे आपके पास भी बहुत सारे अप्लायंस हो गए, जैसे कि ओवन हो गया, ग्राइंडर हो गया, एयर फ्रायर हो गया, और भी ऐसे कई अप्लायंस होते हैं जो शेल्फ पे पड़े रहते हैं। तो हम सोचते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ मिल जाए जो two in one, three in one, four one function एक ही मशीन में करे, ताकि जो किचन की शेल्फ है ना वो बिजी नहीं रहे। तो ये वाला जो जूसर मशीन है ना वो ये सारे काम एक ही मशीन के साथ करेगी। अभी मैं आपको एग्जांपल दे देती हूँ। जैसे आप जैसे आप किचन में एक ही जगह स्लैब पे इसको रख दीजिए और डेली वहीं पे यूज़ कीजिए, क्योंकि रोज़ किचन में खाना बनाते टाइम सुबह शाम हम मिक्सर ग्राइंडर यूज़ करते हैं और रोज़ ऑलमोस्ट हमारा जूसर भी यूज़ हो जाता है। तो ये तीनों काम एक ही मशीन करेगी। मैं क्या करती हूँ कि एक ही जगह ये पड़ा रहता है और वहीं पे मैं काम करती हूँ। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि within seven to six seconds ये टमाटर की पेस्ट एकदम फाइन पेस्ट बना के रेडी हो जाएगी। इसकी मोटर कितनी स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे जो लॉक लगा रहता है ना इसके ऊपर मेक श्योर करें कि अच्छे से फिक्स हो जाए। इसकी स्पेशलिटी ये है कि अगर आप Sujata के किसी भी ब्रांड को Juicer, Mixer Grinder कुछ भी हो गया, उसको आप थर्ड स्पीड लेवल पे भी डायरेक्ट लगाते हैं ना तो उसको आप चला सकते हैं, इसकी मोटर ख़राब नहीं होगी। देखिए कितनी फाइन पेस्ट जो है बन के रेडी हो गई है। तो अभी इसको जो लेने का मेन मोटिव है ना उसका फंक्शन मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे कुछ हार्ड फ्रूट्स, सॉफ्ट फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ली है मैंने। अभी मेरे पास ये एक मीडियम साइज़ की प्लेट है, इसका कितना जूस निकलेगा मैं आपको दिखा देती हूँ। ये जूसर के ऊपर डिपेंड करता है कि उसकी सीव, उसकी मोटर कैसे काम कर रही है। सारे हार्ड एंड सॉफ्ट फ्रूट्स इसमें डाल रही हूँ और जो फ्रूट पुशर है वो भी बहुत इजीली नीचे जा रहा है, क्योंकि इसका, क्योंकि इसकी जो फिल्टर सीव है ना बहुत अच्छे से काम कर रही है, मोटर बहुत अच्छे से काम कर रही है। जैसे इंडिया में कहीं भी चले जाओ जूस की शॉप पे, आप जूस निकालने वाले ठेले वाले खड़े रहते हैं, सबके पास Sujata का जूसर रहता है, क्योंकि
ये लॉन्ग टाइम चलता है, इसकी मोटर बहुत अच्छी है। एक्चुअली सबसे पहले मैंने उन्हीं के पास देखा।
यहाँ पे देखिए अनार के दाने मुझे पुश भी नहीं करने पड़ रहे, मैं बस ऐसे हाथ से डालती हूँ और उसका जूस अच्छे से निकल रहा है। जूसर की नोज़ल भी बहुत अच्छे से ऊपर से शेड की गई है, जूस इधर उधर स्पिल भी नहीं होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि कई जूसर रहते हैं उसमें फ्रूट्स जब वेजिटेबल्स हम डालते हैं तो उसके बहुत बड़े बड़े पीसेस कट होके बास्केट में निकल जाते हैं, लेकिन इसमें देखिए एकदम से बारीक और सूखा हुआ जो वेस्ट मटेरियल है, जो गुद्दा है फ्रूट्स का, वेजिटेबल्स का, वो एक साइड पे बास्केट में आ गया है। इसमें कट किए गए बड़े बड़े पीसेस बिल्कुल नहीं हैं। अभी देखिए सिर्फ एक प्लेट मेरे पास फ्रूट था, सब तरह के हार्ड एंड सॉफ्ट फ्रूट थे मेरे पास, अनार के दाने भी थे, उससे भी अच्छे से जूस निकल गया। और सबसे ज़्यादा हैरानगी की बात ये है कि एक मीडियम साइज़ की प्लेट में फ्रूट था, फुल प्लेट भी नहीं थी, तीन बड़े ग्लास इसमें से जूस निकला है। नहीं तो ज़्यादातर क्या होता है कि जो वेस्ट मटेरियल निकलता है ना फ्रूट का, वो गीला गीला रहता है क्योंकि जूस उसमें भी चला जाता है, वेस्ट मटेरियल में जूस चला जाता है। और इसमें क्या था कि जो गुद्दा था वो एकदम से ड्राई था। आप अगर जूसर लेने की सोच रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि Sujata का जूसर एक बार आप परचेज़ करके देखिए, अमेज़ोन से कीजिए, आप ट्राई कीजिए, आपको पसंद नहीं आए आप रिटर्न कर सकते हैं। मार्केट में जैसे और भी मैंने बताया आपको कि तरह तरह के जूसर्स आए हुए हैं, वो इतने खूबसूरत होते हैं कि अट्रैक्ट होके हम ले तो लेते हैं, लेकिन उनको क्लीन करना, वॉश करना बहुत ज़्यादा झंझट रहते हैं। इसको क्लीन करने का कोई भी पंगा नहीं रहता है। और सबसे ज़्यादा इसमें बेस्ट पार्ट ये है कि इसकी जो फ़िल्टर सीव है ना, वो बहुत अच्छी क्वालिटी की है, वो जल्दी ख़राब होने वाली नहीं है। तो मेरा तो मानना ये है कि बिना कोई और रिव्यू देखे आप आके बंद करके ये प्रोडक्ट Sujata का आप यूज़ कर सकते हैं as a mixer grinder, juicer ये यूज़ हो जाएगा। अगर आप किसी तरह का किचन या होम अप्लायंस ले रहे हैं, चैनल पे आके एक बार ज़रूर देख लें, बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू मिलेंगे आपको। उसके लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।